नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन आपकी अध्यापिका हिंदी लर्निंग चैनल पर लेकर आई है नई आशाएं हिंदी पाठमाला Class 6 के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर 12 पुत्र के नाम पत्र हजारी प्रसाद द्विवेदी जी द्वारा रचित है। बच्चों, ये चैप्टर मिलते ही आप मेरे को कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि आपकी बुक का कौन सा चैप्टर आपको अब नेक्स्ट डिमांड पे चाहिए और आपकी बुक की प्लेलिस्ट का लिंक आपको मिलेगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जाकर वहां से देख सकते हैं कि आपके कौन कौन से चैप्टर अपलोड हो गए हैं और कौन सा आपको अगला चैप्टर चाहिए। बाकी रही बात इस चैप्टर की, ये चैप्टर समझ आने के बाद लाइक का बटन जरूर दबाइएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा अपने चैप्टर के लिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करके जाइएगा। तो चलो आइए पाठ शुरू करते हैं। पुत्र के नाम पत्र। ये पत्र बच्चों हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने लिखा है क्योंकि वो तिरुवनंतपुरम यात्रा के दौरान अपने पुत्र गोपाल को बता रहे हैं इस पत्र के जरिए कि उन्होंने पद्मनाभ स्वामी मंदिर के साथ साथ तिरुवनंतपुरम के समुद्री तट की जो सुंदरता देखी है उसका बखान मैं आज इस पत्र में कर रहा हूं। तो ये एक पिता ने पुत्र के नाम पत्र लिखा है। त्रिवेंद्रम प्रियवर गोपाल जी शुभ आशीर्वाद, यानी कि अपने बेटे को लिख रहे हैं वो। आज हम लोग त्रिवेंद्रम यानी कि तिरुवनंतपुरम जिसे कहा जाता है से कन्याकुमारी जा रहे हैं। अपना एटलस निकालकर इन दोनों स्थानों को देखो, यानी कि वो पुस्तक निकालो जिसमें मानचित्र दिए होते हैं। त्रिवेंद्रम का असली नाम है तिरुअनंतपुरम अर्थात अनंतपुर। यहाँ अनंत अर्थात शेषनाग पर सोए हुए विष्णु जी का मंदिर है। तो हो सकता है कुछ बच्चों ने देखा भी हो शेषनाग जो सहस्त्र फन वाला सांप होता है जिसके ऊपर पूरी पृथ्वी जो है टिकी हुई मानी जाती है। हम लोग इस मंदिर को देखने गए थे। बहुत बड़ा मंदिर है। पोस्ट ऑफिस से अग्रवाल जी के घर तक लंबा और बिड़ला हॉस्टल तक चौड़ा मंदिर है। यह मंदिर ग्रेनाइट पत्थर से बना, यानी कि ये जो मंदिर पूरा बना हुआ है ये किस पत्थर से निर्मित है? ग्रेनाइट। सामने गोपुरम है। अब गोपुरम क्या होता है? मुख्य द्वार। वह इतना विशाल है कि बस देखते ही बनता है। यह जो विष्णु की मूर्ति है वही त्रावणकोर राज्य का राजा मानी जाती है। यहाँ का राजा असल में इसी देवता का मैनेजर है। हम लोग बिल्कुल खुले बदन इस मंदिर में गए थे क्योंकि माना जाता है कि इस मंदिर में कोई भी कपड़े पहनकर नहीं जाता। मैंने तो चादर ओढ़ लिया था। यहाँ मंदिरों में कुर्ता पहनकर कोई नहीं जा सकता, नंगे बदन जाना होता है। मंदिर के प्रदक्षिणा मार्ग में, प्रदक्षिणा मार्ग होता है जो परिक्रमा करते हैं, उसमें लगभग एक लाख दीपक हैं। मंदिर की जो छत है वो किसकी बनी हुई है बच्चों? तांबे की, और ध्वज दंड सोने का। ओके, ध्वज दंड होता है जो पताका ऊपर लहरा रही होती है उसका डंडा।
सब मिलाकर इस मंदिर में अद्भुत विशालता है, यानी कि अनूठी, अनूठा प्रकार का इतना भव्य मंदिर और इतना बड़ा मंदिर है। हम लोग इस मंदिर से बहुत प्रभावित हुए। तो इस पत्र में हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने अपने पुत्र को मंदिर के बारे में पूरा बना दी, बता दिया है। ग्रेनाइट मंदिर का बना हुआ है। दूसरा सामने गोपुरम है जिसे मुख्य द्वार भी कहते हैं। फिर उन्होंने बताया यहाँ पर विष्णु की मूर्ति है, यहाँ पर मंदिरों में कुर्ता पहनकर कोई नहीं जा सकता। फिर मंदिर की जो छत है वो तांबे की है और जो पताका का डंडा है वो सोने का है। अब ये लोग जो हैं आगे निकल गए हैं समुद्र की तरफ। यहाँ का समुद्र बहुत शांत है, फिर भी ऊंची ऊंची तरंगे लहरा रही थी और छोटी छोटी नाव लेकर बहुत से मछुआरे मछली पकड़ रहे थे। यहाँ समुद्र सब ओर से खुला हुआ है, यानी कि हर तरफ से खुला हुआ है। मीलों तक केवल नीली जल राशि लहरा रही है, यानी कि जल ही जल दिखाई देता है, पानी ही पानी। सूर्योदय तो देखने ही लायक होता है। सूर्य का लाल गोला समुद्र से एकदम उछलकर ऊपर आ जाता है, ऐसा लगता है कि गोला सा है। मतलब जैसे ही सूर्य हमारा उदय होता है, आप अस्त होते हुए भी देखिएगा तो एकदम से ऐसा लगता है गोला नीचे गिर गया और ऐसा लगता है उछल कर गोला ऊपर आ गया। समुद्र के किनारे सुपारी, नारियल आदि के घने जंगल काली लकीर के समान दिखाई देते हैं। कल हम लोगों ने जयदेव कवि की संस्कृत कविता गीत गोविंद का गान सुना, बहुत ही सुंदर था। नारियल के पत्रों को यहाँ मोड़कर बहुत सुंदर बर्तन बनाते हैं और कावर में रखकर उसमें पानी भरते हैं। यहाँ के कॉलेजों में हिंदी की पढ़ाई खूब हो रही है। सरसम्मा नाम की एक लड़की थी, तुम लोगों को याद होगा, हजारी प्रसाद द्विवेदी अपने बेटे से कह रहे हैं, वह यहाँ लड़कियों के एक कॉलेज में प्रोफेसर है। मैं उसके कॉलेज में क्या था, वहां एक हजार लड़कियां हिंदी पढ़ रही हैं। आज मुझे चार सभाओं में भाषण देने हैं, फिर कन्याकुमारी जाना है। अब जल्दी लौट जाना चाहता हूं। जब ये चिट्ठी पहुंचेगी उसके एक आध दिन बाद मैं बनारस पहुंच जाऊंगा, यानी कि वाराणसी। लाल जी के नाम कल पत्र भेजा था, कल कन्याकुमारी से सबके नाम से पत्र भेजूंगा, फिर कलकत्ता यानी कि कोलकाता और शांति निकेतन होते हुए घर लौटूंगा। लाल जी के पैर कैसे हैं, माँ के दांत ठीक है ना, बाबा को प्रणाम कहना, सबको आशीर्वाद बाबूजी। तो बाबूजी ने ये जो पत्र अपनी फैमिली के नाम लिखा, लेकिन लिखा अपने बेटे को, तो वो बता रहे हैं कि किस तरह उन्होंने ये कन्याकुमारी तक की यात्रा की, उन्हें क्या क्या अच्छा लगा, कौन किस किस के बारे में उन्होंने यहाँ बताया, सरसम्मा के बारे में, गीत गोविंद गान के बारे में, फिर यहाँ पर नारियल के पत्रों के बारे में उन्होंने बताया। तो इस प्रकार ये पूरा चैप्टर जो है एक पत्र पर आधारित था। I hope पुत्र के नाम पत्र चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो आइए आगे बढ़ते हैं एक्सरसाइज की तरफ। पहला प्रश्न है आपके सामने बच्चों, त्रिवेंद्रम का असली नाम क्या है? तो अभी तक तो आपने जान ही लिया होगा त्रिवेंद्रम का असली नाम क्या है, तिरुवनंतपुरम। ठीक है, गोपुरम किसे कहते हैं? मुख्य द्वार को। लेखक खुले बदन मंदिर में क्यों गए? क्योंकि यहाँ मंदिरों में कुर्ता पहनकर कोई नहीं जा सकता। त्रिवेंद्रम में सूर्योदय की क्या विशेषता बताई गई है? एकदम सूर्य का गोला जो है एकदम उछलकर ऊपर आता है।
लिखित है, लेखक ने मंदिर में प्रवेश के लिए क्या किया था? एक चादर ओढ़ ली। नारियल के पत्तों का क्या उपयोग होता है? नारियल के पत्तों को मोड़कर यहाँ सुंदर बर्तन बनाए जाते हैं और कावर में पानी भरा जाता है। त्रिवेंद्रम के कॉलेजों में हिंदी की क्या स्थिति है? खूब पढ़ाई हो रही थी जब वो देखने गए तो, और लेखक जिस कॉलेज में गए वहां एक हजार लड़कियां हिंदी पढ़ रही हैं। शेषनाग पर सोए विष्णु मंदिर की क्या विशेषता है? ये मंदिर बहुत बड़ा है और पोस्ट ऑफिस अग्रवाल जी के घर तक लंबा और बिड़ला हॉस्टल तक चौड़ा मंदिर है। यह मंदिर ग्रेनाइट पत्थर से बना है। त्रिवेंद्रम के समुद्र की सुंदरता कैसी है? समुद्र बड़ा शांत है, लहरें उठती हैं, छोटी छोटी नाव लेकर मछुआरे भी मछली पकड़ते हैं। समुद्र चारों तरफ से खुला हुआ है, जल ही जल हर तरफ दिखाई देता है। आशय स्पष्ट करना है, गोपुरम इतना विशाल है बस देखते ही बनता है, यानी कि उसका जो मुख्य द्वार है बहुत बड़ा है। जिस मंदिर का द्वार ही इतना बड़ा हो तो मंदिर तो अपने आप ही सुंदर नजर आएगा। उचित विकल्प पर टिक करना है। विष्णु जी का मंदिर किससे बना है? ग्रेनाइट से। मंदिर में सोने से बनी क्या चीज है? ध्वज दंड, जैसे मैंने बोला पताका, डंडा, डंडा। ओके, नेक्स्ट, त्रिवेंद्रम सॉरी सूर्योदय तो देखने ही लायक होता है। सूर्य का लाल गोला समुद्र से एकदम उछलकर ऊपर आ जाता है, यानी कि सूर्योदय का जो दृश्य होता है ना वो मन को लुभावने वाला प्रतीत होता है। ऐसा प्रतीत होता है मानो सूर्य उछलकर एकदम समुद्र से ऊपर आ रहा हो। सोचिए और लिखिए से पहले आपके कुछ प्रश्न हैं। गीत गोविंद की रचना किसने की? गीत गोविंद की रचना की जयदेव। कवि ने घर लौटते समय कहां से होकर आने की बात की? कन्याकुमारी से। सोचिए और लिखिए। भारत के कुछ मंदिरों में महिलाओं का प्रवेश और पूजा करना वर्जित है, आप इस संबंध में क्या सोचते हैं? ये अच्छा नहीं है। भारत के कुछ मंदिरों में प्रवेश हमारे धार्मिक अनुष्ठानों जैसे यज्ञ आदि की पूर्ति के लिए महिलाओं की भागीदारी होना बहुत जरूरी है और वेदों ने भी महिलाओं को पुरुषों के समान ही अधिकार दिए हैं, तो ये भेदभाव उचित नहीं है। सरसम्मा एक दक्षिण भारतीय लड़की थी, साउथ की थी। हिंदी के प्रति बड़ा लगाव गहरा था उसका। ये किस प्रकार पता चलता है? वो एक हजार लड़कियों को पढ़ा रही थी कॉलेज में। उसने लेखक को अपने कॉलेज में भाषण देने के लिए भी बुलाया था। इससे साबित होता है उसमें हिंदी के प्रति गहरा लगाव था। भाववाचक संज्ञा बनानी है तो मैंने भाववाचक संज्ञा बनाकर आपको दे दी है। लंबा का लंबाई, विशाल का विशालता, इसी प्रकार बाकी सारे शब्द आपको लिखने हैं। पढ़िए और समझिए। सूर्योदय, सूर्य प्लस उदय, एकात एक प्लस आत, जल राशि जल प्लस राशि, शुभ आशीर्वाद शुभ प्लस आशीर्वाद। वाक्यों को पढ़िए, रेखांकित पदों पर ध्यान दीजिए। यानी कि आपको बताना है सर्वनाम कौन सा है और सार्वनामिक विशेषण कौन सा है। सार्वनामिक विशेषण वो होता है बच्चों, यहाँ पर कोई भी शब्द ऐसा दिया हो संज्ञा का, उससे पहले सर्वनाम आता है। जैसे बाहर कोई आया है, लेकिन यहाँ पर संज्ञा नहीं है, बाहर कोई आया है तो अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, तो इसलिए ये सर्वनाम हो गया। मैं यह किताब खरीदना चाहता हूं तो किताब जातिवाचक संज्ञा है, संज्ञा से पहले सर्वनाम आ गया यह, इसलिए यह सार्वनामिक विशेषण है।
इसी प्रकार कुछ लोग मेरे साथ आए हैं तो मेरे सर्वनाम हो गया। वह सामने वाले घर में रहते हैं, सर्वनाम हो गया। इस कमरे में कोई नहीं है तो कमरा जातिवाचक संज्ञा, उससे पहले लगे आपका सर्वनाम तो सार्वनामिक विशेषण हो गया। उसकी साड़ी बहुत सुंदर है तो यह भी सार्वनामिक विशेषण है। उसकी साड़ी बहुत सुंदर है, उसकी को अंडरलाइन कर दिया, सॉरी उसकी को अंडरलाइन कर दिया। उसकी साड़ी बहुत सुंदर है तो यहां पर आ जाएगा, लेकिन साड़ी तो यहां पर जातिवाचक संज्ञा में आएगी तो ये सार्वनामिक विशेषण होगा, ना कि सर्वनाम होगा। ओके, तो आप इसे करेंगे सार्वनामिक विशेषण क्योंकि साड़ी जातिवाचक है, उससे पहले सर्वनाम आया है। निर्देशानुसार काल बदलकर वाक्य दोबारा लिखना है। मैंने वाक्य दोबारा नहीं लिखा है, लेकिन जिस वर्ड को चेंज करना था मैंने उस वर्ड को चेंज कर दिया है भूतकाल में। हमारी अध्यापिका बता रही थी, भविष्यत काल में दूसरा चेंज कर दिया है। गुड्डी सुबह पांच बजे उठ जाएगी। लड़का मीठे स्वर में गाता रहता है, वर्तमान काल। मंदिर का दृश्य अद्भुत है, वर्तमान काल, प्रेजेंट टेंस। वे दिल से राजा की प्रशंसा करेंगे, फ्यूचर टेंस, भविष्यत काल। पढ़िए, समझिए और लिखिए, यानी कि आपको इन वर्ड्स को इस प्रकार से लिखना है जैसा उनका मूल रूप है। ओके, अनंत आजकल हम मानक वर्तनी में लिख रहे हैं, लेकिन जो चलता आ रहा प्रचलन में रूप है वो इस प्रकार का है, अनंत, इस प्रकार लिखते हैं उसको। ठीक है, पाठ में से व्यक्तिवाचक जातिवाचक संज्ञा के छह छह शब्द चुनने हैं, तो वो मैंने छह छह शब्द चुनकर यहाँ पर आपको लिख कर दे दिए हैं। तो छोटा सा चैप्टर था आपका, पिता के नाम, सॉरी पुत्र के नाम पत्र। तो चैप्टर ट्वेल्व हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का ये चैप्टर आपको समझ में आ गया होगा। बहुत ही छोटा सा चैप्टर था, पुत्र को उन्होंने पूरी जानकारी दे दी उनकी यात्रा की। तो बाकी जल्दी ही मिलते हैं आपको आपकी अगली डिमांड के साथ। कोई भी दिक्कत आई हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Good bye students.